इस सल के अंध में राजस्थान में विधान सबाचुनाव होने हैं। इस सल के अंध में राजस्थान के दोनों दिगजनिताओं को मना लिया है। क्योंकि दोनों अब एक दूसरे के खिलाफ शब्द बान नहीं चला रही। ऐसे में एक सर्वे सामने आये हैं जिसमें कि राज्जे के लोगों से उनका फेवरेट सीएम कौन होना चाहिए ये पूछा गया। तो चले इस वीडियो में आपको बताते हैं कि राजस्थान की जनता किसको बत और सीएम देखना चाहती है। राजस्थान के कुल 6705 लोगों के साथ एक सर्वे किया गया। ज्यादा गयलोत को पसंद करते हैं। हलाकि सर्वे में भारतिय जनता पार्टी की वसुंधरा राजे भी टकर देती नजर आ रही है। वसुंधरा को सीएम पत के लिए कुल 26 फीसेदी लोगों ने पसंद किया है। सचिन पाइलेट से ज्यादा वसुंधरा राजे का दबदबा है। यदि BJP जीती है। बतौर सीएम फेस वहां के लोग वसुंधरा राजे को सीएम की कुरसी पर बैठे देखना चाहते हैं। अगर कॉंग्रेस वापस से राजिस्थान की सत्ता पर काबिज होती है। तो राजिस्थान की जो जनता है वो अशोग गैलोट को ही वापस से मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहती है। हाला कि सचिन पाइलेट की भी जो फैन फॉलिंग है वो कम नहीं है। अगर से राजिस्थान की जनता काफी ज़यादा पसंद करती है। तो बिलकुल अशोग गैलोट ने अपना जादू चला रखा है राजिस्थान की जनता पर और वो राजिस्थान की जनता के दिलों पर राज करने लगे हैं। अपनी अनेक योजनाओं के माध्यम से अपनी अनेक कारियों के माध्यम से अश्रोग गैलोत नी रायस्थान की जनता का दिल जीतिया है अब एक काफी दिल्चस्प होगा कि विदान सभा चुनाव में जो तरीके से बीजेपी और कॉंग्रिस दोनों एक जुटता के साथ कड़ी टकर देते हुए चुनाव की तैयारियों में जुटी है एक तरफ जहां बीजेपी ने परिवर्तन यात्रा निकाला है वहीं दूसरी तरफ शुग गैलोत भी कहीं पीछे नहीं है कॉंग्रिस की ओर से भी तमाम योजनाई निकाली जा रही है, रैलिया हो रही है कि राजस्तान की जनता को जो दोनो पार्टी है जिसमें एक बराबर की टकर देखी जा रही है वो राजस्तान की जनता को सीथे साधने की कोशिश में जुटे वे हैं काफी दिल्चरस पहोगा देखना है कि आखिर किसकी कोशिश रंग लाती है क्या राजस्थान में एक बर फिर से कॉंग्रेस की सरकार बनती है या फिर राजस्थान जो अपनी परंपरा इतने सालों से चलाया रहा है कि एक ही पार्टी को दुबारा सत्ता पर काबिज नहीं हो ने देना है तो क्या राजस्थान अपने इस परंपरा को बढ़करार रखते हुए बीजेबी को जीत दिल्वाता है या फिर परंपरा को तोरते हुए कॉंग्रेस को जीत दिल्वाता है